Hey Banaras, good morning. कैसे हैं आप? समझ नहीं आ रहा ना कि उठें कि थोड़ी देर और सो जाएं, बाहर जाकर थोड़ा टहल आएं, you know morning walk, या फिर रजाई में ही पड़े रहें। <laughs> गर्मी का सा मौसम तो है, लेकिन कमबख्त ये सर्दी अभी पूरी तरीके से गई नहीं है, है ना? कितना कंफ्यूजन है ना बनारस। और सबसे अनोइंग बात ये है भाई कि इतने सारे ऑप्शंस, डिफरेंसेस, सोच विचार, ये सब हम इंसानों ने खुद अपनी अपनी सुविधा अनुसार ही क्रिएट कर रखे हैं। फिर भी पता ही नहीं what exactly हमें चाहिए क्या, राइट? क्योंकि we human beings, हमें खुद जितना जो भी मिला है उतने से हम सेटिस्फाइड नहीं, संतुष्ट नहीं, हमें संतोष नहीं। जबकि आज से हजारों लाखों साल पहले हमारे पूर्वज ऋषि मुनियों, देवी देवताओं ने यही कहा है कि संतोषम परम सुखम, संतोषम परमास्थाय सुखार्थी संयतो भवेत्, संतोषम मूलम ही सुखम दुख मूलम विपर्ययः। अर्थात सुख की इच्छा करने वाला व्यक्ति परम संतोष को धारण करके संयमित जीवन व्यतीत करे, क्योंकि संतोष ही सुख का मूल है और उसके विपरीत असंतोष दुख का कारण है। तो बच्चा, इस सुखद प्रवचन के लिए सबसे पहले तो तालियां बजाइए। <laughs> वेरी गुड। अब रजाई से हाथ बाहर निकाल ही लिया है तो जोर से अंगड़ाई लीजिए और नजर घड़ी की तरफ घुमाइए। देखिए सुबह के बज चुके हैं सात। आज की तारीख सत्ताईस फरवरी, दिन है मंगलवार, और आपकी लाइफ में आज सब कुछ मंगलकारी हो तो जजमान संतोषम परम सुखम का करिए ध्यान। बट do remember, हाथ पर हाथ रखकर बैठ नहीं जाना है। मन में शांति, धीरज, धैर्य, पेशेंस, <laughs> इतनी सारी पर्यायवाची के साथ में और इत्मीनान के साथ अपने कर्तव्य पथ पर प्रगति की ओर आगे बढ़ना है। और आपके इस सफर में लेकर Good Morning Banaras का एक और infotainment episode here I am only yours, मीठी मीठी बनारसी मिर्ती Rj Kirti आपके साथ। So Banaras, get set ready for the ride. एक लंबी सी सांस लीजिए और जोर से बोलिए Good Morning Banaras. जीत का मंत्र है take it easy Banaras. Welcome back to your most favourite morning programme Good Morning Banaras with me Rj Kirti. Starting with entertaining song, now it's time to have some information. तो चलिए जानते हैं देश दुनिया की ताज़ा तरीन खबरें और पता करते हैं क्या कुछ हो रहा है खास हमारे बनारस में आज। तो बनारस आज की सबसे पहली खबर ये है कि हमारी भारतीय क्रिकेट टीम इंडिया ने चौथे टेस्ट मैच में इंग्लैंड को पांच विकेट से हराकर पांच मैचों की सीरीज में तीन एक की सुपर डुपर बढ़त ले ली है। अपने होम पिच पर भारत की पिछले बारह साल में लगातार सत्रहवीं सीरीज जीत है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि अपने होम फील्ड में लगातार सबसे ज़्यादा सीरीज जीतने का रिकॉर्ड पहले से ही भारतीय टीम के नाम है। And now one more milestone is here, हम सबके सामने है। So congratulations team India, all the best.
बनारस जैसा कि हमारे देश में संक्रमण से होने वाली बीमारियां यानी कि इन्फेक्शियस डिजीजेस कोरोना काल से भी पहले से हमें आघात कर रही हैं और इन संक्रमित रोगों से हर साल हजारों लोग अपनी जान गंवा देते हैं। अभी भविष्य में कोरोना जैसी महामारी के मद्देनजर हमारी केंद्र सरकार विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर राष्ट्रीय महामारी तैयारी योजना बना रही है, जिसे जल्द ही देश के सभी राज्यों के साथ साझा किया जाएगा, जिसमें विभिन्न तरह के विषाणुओं की निगरानी के साथ जोखिम मूल्यांकन और फील्ड महामारी विज्ञान को मजबूत बनाने की तैयारी है। इसके साथ ही अपने भारत की रक्षा क्षेत्र को और भी मजबूत बनाने और देश की आत्मनिर्भरता और तकनीकी प्रगति में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में आयुध और मिसाइलों के निर्माण के लिए मेगा प्लांट्स की शुरुआत हुई है, जो एक जीवंत डिफेंस इकोसिस्टम विकसित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। बात करें अपने शहर बनारस की तो आगामी तीन अप्रैल से बनारस ड्रामा फेस्ट 2024 का आयोजन होने वाला है, जिसमें बाल नाटक, नुक्कड़ नाटक और गोष्ठी होगी और इस फेस्ट में देश के कई प्रदेशों के प्रतिभागी हिस्सा लेंगे। इस फेस्ट के पोस्टर का लोकार्पण करते हुए पद्मभूषण प्रोफेसर देवी प्रसाद द्विवेदी ने कहा कि इस आयोजन से देश के नाट्य कलाकारों को मंच मिलेगा, साथ ही प्रतिभावान कलाकारों को अवसर के साथ कला को प्रोत्साहन और उज्जवल भविष्य की संभावनाएं भी बढ़ेंगी। इसके साथ ही Varanasi जिला प्रशासन की ओर से Varanasi के पाँच तालाब महिलाओं को सौंपे जाएंगे। इन पर महिलाएं सिंघाड़ा और केले की खेती करके मुनाफा कमाएंगी, साथ ही तालाब की देखभाल भी होती रहेगी। जिला विकास अधिकारी अशोक कुमार के मुताबिक इस कार्य योजना के पीछे वैज्ञानिक तथ्य ये है कि केले के पौधों की जो जड़ें होती हैं उसमें कुछ ऐसी क्षमता होती है कि वे पानी की अशुद्धियां खींच लेते हैं और इस शुद्ध पानी में सिंघाड़े की खेती महिलाओं के लिए आय का जरिया बनेगी। साथ ही कई तालाब जो अपना अस्तित्व खोने के कगार पर हैं उनको नई जिंदगी मिलेगी। इसके साथ ही पूर्वांचल डिस्कॉम के द्वारा बनारस को नो ट्रिपिंग जोन बनाने की तैयारी है, जिससे कि बनारस के उन क्षेत्रों के लोगों को काफी लाभ मिलेगा जहां आज भी बांस बल्ली के सहारे बिजली के तार झूल रहे हैं और ये खतरे का कारण बनते जा रहे हैं। बात करें इस योजना की तो 433 करोड़ रुपए की लागत से इस कार्य योजना के द्वारा ओवरलोड 30 फीडरों का भार भी कम किया जाएगा और सैकड़ों ट्रांसफार्मर्स की क्षमता वृद्धि समेत सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए कई और भी कार्य किए जाएंगे। तो बनारस, ये थी आज की ताज़ा तरीन खबरें from all over the world and specially of our Banaras. Now let's move on. चलिए आगे बढ़ते हैं और परंपरा के अनुसार वर्तमान के सफर में सुनहरे भविष्य के लिए इतिहास के पन्नों में दर्ज कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं को याद करते हैं। तो बनारस इतिहास में आज का दिन एक बुरे ख्वाब सा हमारे दिल को झकझोर देता है। साल 2001 की बात है ये, जब गुजरात में गोधरा कांड को अंजाम दिया गया। कई कार सेवकों की जान गई और ये दिन इतिहास के पन्नों में एक काले दिन के रूप में दर्ज हो गया।
लेकिन इसके बाद दिल को तसल्ली के साथ गर्व महसूस कराने वाला दिन भी आया जब आज के ही दिन साल 2010 में भारत ने आठवीं राष्ट्रमंडल निशानेबाजी प्रतियोगिता में 35 स्वर्ण, 25 रजत और 14 कांस्य सहित कुल चौहत्तर पदक जीत करके पहला स्थान हासिल किया। आज ही के दिन पहली बार हेलीकॉप्टर डाक सेवा का उद्घाटन किया गया। और बात करें आज ही के दिन साल 1932 की, तो इस साल ब्रिटिश भौतिक शास्त्री जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की। आपको बता दूं, अणु में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलकर के अणु का केंद्रक बनाते हैं। इलेक्ट्रॉन इस केंद्रक के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। इस खोज के बाद में अणु के केंद्रक को अलग करना संभव हुआ, जिससे कि परमाणु बम बनाने की राह प्रशस्त हुई। और आज ही के दिन साल अठारह में रूसी रसायन शास्त्री कॉन्स्टेंटिन फॉलबर्ग ने आर्टिफिशियल स्वीटनर सैक्रीन की खोज की थी। ये खोज कुछ इस तरह से हुई कि फॉलबर्ग साहब जब कोलतार के पदार्थों पर शोध कर रहे थे, उसी दौरान उनके हाथ में किसी पदार्थ की मिठास रह गई। इस पदार्थ को उन्होंने सैक्रीन का नाम दिया। आपको बता दूं, सैक्रीन व्यावसायिक रूप से उपलब्ध होने वाला पहला कृत्रिम यानी कि आर्टिफिशियल मिठास देने वाला पदार्थ है और ये सुक्रोज की तुलना में 500 गुना अधिक मीठा होता है। सैक्रीन जो कि एक बेंजोइक सल्फाइमाइड है, इसका उपयोग कोल्ड ड्रिंक्स, कैंडीज और बेक्ड फूड और कुछ दवाओं में उसके कड़वे स्वाद को छुपाने के लिए किया जाता है। बनारस ओरिजिनल को कंपलसेट करने के लिए, उसकी पूर्ति करने के लिए ओरिजिनल की जगह जितने भी सब्स्टिट्यूट उपयोग में लाए जाते हैं या जितने भी आर्टिफिशियल या कृत्रिम चीज़ों से उसकी भरपाई की जाए, पर आर्टिफिशियल तो आर्टिफिशियल ही होता है ना, जिसके बट नेचुरल कई सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि ख़तरनाक और जानलेवा साबित होते हैं। माना कि विज्ञान की खोज हमें ढेर सारी सुविधाएं देती हैं, लेकिन अगर इनका दुरुपयोग किया जाए या फिर इसकी अधिकता हो जाए, फिर वो बॉम्ब हो या फिर मीठा, हमारी सेहत के लिए, हमारे देश के लिए, पूरी मानव जाति के लिए, जीव जंतुओं के लिए नॉट गुड। वैसे बनारस, हम बनारसी और मीठे का रिलेशन तो ऐसा है जैसे आप और हम, है कि नहीं? एक दूसरे के बिना रह ही नहीं सकते। भरपेट चकाचक भोजन के बाद में एक बनारसी मीठा ना खाए तो क्या बनारसी। वेल, मीठे की बारी तो तब आएगी ना बनारस जब भरपेट भोजन होगा। वो क्या है ना, खाने के बारे में इतनी सारी बातें करते ना, मुझे एक बहुत ही दिल को दुखा देने वाली बात याद आ गई। मतलब अभी कुछ ही दिन पहले हम सेव वाटर की चर्चा कर रहे थे कि किस तरह से लोग घर के साथ साथ अगर किसी शादी या पार्टी में जाते हैं या इवेंट में जाते हैं तो वहाँ पे पानी की बर्बादी करते हैं। नो डाउट अगर हमें अपनी पृथ्वी को बचाना है तो पानी को तो बचाना ही होगा, लेकिन इसके साथ साथ आपको इस बात को भी ध्यान में रखना होगा कि आपको जितना ज़रूरत हो उतना ही खाना लें अपनी थाली में, और इस बात की ताकीद करें कि जो बचा हुआ खाना है ना वो व्यर्थ न जाए नाली में। वो क्या होता है ना बनारस, हम इंसानों के पास जब कोई चीज़ हमारी स्ट्रेंथ से ज़्यादा होती है या मिलती है तो हम उसकी वैल्यू नहीं करते। अक्सर देखा जाता है कि लोग अपनी प्लेट में पहले तो खाना छोड़ देते हैं, फिर उसे फेंक देते हैं।
जबकि बनारस इस दुनिया में आज भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो भूखमरी से जूझ रहे हैं और ऐसे लोगों की सहायता करने के लिए उनके खाने की जो संबंधित ज़रूरतें हैं उसे पूरा करने के लिए हमारे कुछ युवा साथियों ने एक पहल की और खाना बैंक ट्रस्ट नाम से एक बहुत ही पुण्य का काम शुरू किया। ये समाज सेवा के क्षेत्र में बहुत ही बड़ा काम है, जिसके फाउंडर और प्रेसिडेंट अंकित त्रिपाठी आज Good Morning Banaras में हमारे साथ हैं। आइए हम उनसे इस नेक काम के बारे में जानते हैं और साथ ही साथ अगर आप इस सोशल वर्क से जुड़ना चाहें तो कैसे जुड़ सकते हैं, अपना योगदान दे सकते हैं, वो सब कुछ हमें बताएंगे। आइए उन्हें सुनते हैं।
नमस्ते बनारस, मैं Ankit Tripathi, founder and president Khana bank trust, Pandit Deendayal Upadhyay Nagar, Mughalsarai से। खाना बैंक ट्रस्ट जिसकी शुरुआत 3 अगस्त 2018 को अपने देश को भुखमरी से मुक्त कराने के उद्देश्य से किया गया। कुछ बच्चों को जूठन में से भोजन उठाते देख मेरे मन में व्याकुलता हुई कि अपने कृषि प्रधान देश में स्थिति अगर ऐसी है तो उस पर विचार करना होगा और कोई ना कोई हल तो ज़रूर निकालना होगा। उसी क्षण मैंने निश्चय किया कि शुरुआत हम अपने नगर से करेंगे और ज़रूरतमंदों को भूखा ना सोना पड़े, इसके लिए हम प्रयास जारी रखेंगे। अपने आसपास के सात घरों से मैंने अनुरोध किया और उन सात घरों से खाना लेकर के शुरू हुआ खाना बैंक ट्रस्ट। आज हमें सेवा करते हुए लगभग छः वर्ष पूर्ण हो चुके हैं। आज डेढ़ सौ से ज़्यादा घर हमसे जुड़े हुए हैं जो प्रतिदिन हमें शुद्ध भोजन देते हैं ज़रूरतमंदों के लिए। साथ ही साथ पूरे जनपद चंदौली, Varanasi सहित आसपास के कई जिलों से हमें सहयोग मिलता आ रहा है। इसके साथ ही पूरे भारतवर्ष से लगभग तीस शहरों से लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ विदेश से भी खाना बैंक ट्रस्ट को आशीर्वाद प्राप्त होते आ रहा है। हमारा यह सारा कार्य हमारी टीम के आत्मबल और एकता के वजह से ही संभव हो पा रहा है। शुरुआत तो मैंने अकेले किया था, पर आज यह कारवां सिर्फ और सिर्फ हमारी टीम के वजह से ही आगे बढ़ता जा रहा है। हमारी टीम में मुख्य रूप से प्रवीण अग्रहरी जी, सूरज गुप्ता, नितेश सोनी, रवि सेठ, प्रियांशु गुप्ता, आशुतोष जायसवाल, अभिषेक गुप्ता, अमित प्रजापति, अमित चौरसिया, अंकेश श्रीवास्तव, हमारी social media manager Nidhi Sharma, event manager Shivangini Sharma, इन सभी सदस्यों के वजह से हमारा कार्य नई ऊंचाइयों की ओर अग्रसर है। भोजन के साथ साथ हम शिक्षा और खेल के क्षेत्र में भी अपना प्रयास शुरू कर चुके हैं। जो भोजन हम प्रतिदिन घरों से लेकर के ज़रूरतमंदों को उपलब्ध कराते हैं, उसके अलावा किसी शादी पार्टी फंक्शन में अगर भोजन बच जाता है तो उसे हम कलेक्ट करके उसे बर्बाद होने से बचाते हैं और किसी ज़रूरतमंद को मिल जाए, इसके लिए हम प्रयास करके उन तक पहुंचाते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में हमारी शिक्षा इकाई गुरुकुल, जिसमें हम प्राथमिक एवं मिडिल सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को शिक्षा की नई तकनीक सिखा रहे हैं तथा उन्हें समाज के मुख्य धारा से जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही साथ ग्रामीण क्षेत्र में बालिकाओं को टेक्निकल एजुकेशन दे करके उन्हें सशक्त बनाने का प्रयास कर रहे हैं। खेल के क्षेत्र में हम अपने दिव्यांग भाइयों को प्रोत्साहित कर रहे हैं, जिसमें हमने उत्तर प्रदेश के दिव्यांग क्रिकेट टीम को क्रिकेट किट एवं ड्रेस स्पॉन्सर करके उनका हौसला बढ़ाया है। साथ ही अपने दिव्यांग क्रिकेटर भाइयों के लिए तीन टूर्नामेंट आयोजित किया, जिससे उसमें उन्हें उनका टैलेंट साबित करने का मौका मिला। हमारे देश को भुखमरी मुक्त बनाने का हमारा प्रयास शिक्षा और खेल के क्षेत्र में हमारा यह प्रयास अनंत काल तक जारी रहेगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारे WhatsApp number double eight four zero double seven five eight two three पर कॉल करके और व्हाट्सएप करके हमसे जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ सोशल मीडिया पर हमें Instagram पे, यूट्यूब पे और Facebook पे आप खाना बैंक ट्रस्ट नाम से हमें ढूंढेंगे तो हम आपके उपस्थित होंगे आपके बीच आपकी सेवा के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
तो बनारस व्हाट्सएप नंबर नोट कर लीजिए double eight four zero double seven five eight two three. इसके साथ ही Facebook इंस्टा पर भी आप इस सोशल कॉज से जुड़ करके भूखे और ज़रूरतमंदों की मदद कर सकते हैं। बहुत बहुत बधाई। बनारस इतने सारे इवेंट हो रहे हैं अपने शहर बनारस में, शादी ब्याह और क्या क्या, लेकिन अगर फरवरी मंथ की बात करें तो ये अपने आप में ही एक इवेंट है। क्यों? अरे क्योंकि इस साल फरवरी उनतीस दिन का है, 29 डेज। और मुझे पता है कि आपको पता है कि ये साल 2024 लीप ईयर है, लेकिन ये भी तो सवाल है कि ये लीप ईयर होता क्या है और क्यों है। तो बनारस, जैसे कि हमारे हिंदी कैलेंडर में मलमास का जिक्र आता है, अंग्रेजी में लीप ईयर होता है। एक्चुअली धरती अपनी धुरी पर सूर्य के चारों ओर घूमती है, जिसमें 365 दिन और 6 घंटे का समय लगता है। अब साल के 365 दिन तो ठीक है, लेकिन 6 घंटे का क्या? तो 6 घंटे हर साल जोड़ करके 4 साल में 24 घंटे का एक पूरा दिन बनाते हैं, जिसकी वजह से फरवरी में एक दिन बढ़ जाता है। अब सवाल ये है कि फरवरी ही क्यों? तो जैसा कि मैंने आपसे जिक्र किया था कि हम ग्रेगोरियन कैलेंडर इस्तेमाल करते हैं, जो कि जनवरी से शुरू होकर के दिसंबर पर ख़त्म होता है। लेकिन इस ग्रेगोरियन कैलेंडर के पहले जूलियन कैलेंडर में साल का पहला महीना मार्च और लास्ट मंथ फरवरी होता था, जिसमें दिन कम थे। तो चार साल के डिफरेंस में जो छः घंटे के मल्टीप्लिकेशन से एक अधिक दिन था, उसे फरवरी में जोड़ दिया गया, जिसकी वजह से लीप ईयर की पहचान 29 फरवरी से भी होती है। बनारस, आप भी इस बात को काउंट करके देखिएगा। नाउ अभी टाइम हो रहा है आपको टटा बबाई कहने का। सुबह के सात बजकर के बीस मिनट होने वाले हैं। Good Morning Banaras के इस सफर से now RJ Kirti signing off. मिलूंगी आपसे 8:45 पर मधुरिमा प्रोग्राम में। तब तक के लिए कीप लिसनिंग आपकी अपनी वाणी आकाशवाणी।